साथियों, आज हादी के इस अम्रित महोत्सों में, आज जब देश तिरंगे के रंग में रंगा हुआ है, तब कुछ ऐसा भी हुआ है, जिसकी तरफ देश का ध्यान दिलाना चाहता हुआ। हमारे वीर, स्वतंत्रा, सेनानियों को अप्वानित करने का, इस पवित्र अवसर को अपवित्र करने का प्रयास किया गया है। ऐसे लोगों की मानसिक्ता देश को भी समझना जरूरी है। हम जानते हैं कभी कभी कोई मरीच अपनी लंबी बिमारी के इलाज से ठक जाता है, निराश हो जाता है, अच्छे अच्छे डॉक्टरों से स्थरा लेने के बावजूद, जब उसे लाब नहीं होता, तो वो कितना ही पढ़ा लिखा क्यों नहों, अंद्विस्वात की तरफ बढ़ने लग जाता है, वो जाड़ फुंक कराने लगता है, तोने तोटके पर, काले जादू पर विश्वास करने लगता है, ऐसे ही हमारे देश में भी कुछ लोग हैं, जो नकारत पक्ता के भवर में फसे हुए हैं, निराशा में डुबे हुए हैं, सरकार के खिलाब जूट पर जूट बोलने के बाद भी, जनता जनारदन ऐसे लोगों पर भरोसा करने को तैयार नहीं हैं, ऐसी हतासा में ये लोग भी अब काले जादू की तरब मुड़ते नजर आ रहे हैं, अभी हमने पांच अगस को देखा है कि कैसे काले जादू को फ्रलाने का भरपुर प्यास किया गया, ये लोग सोचते हैं कि काले कपड़े पहन कर उनकी निराशा हतासा का काल समाप्त हो जाएगा, लेकिन उन्हें पता नहीं है कि वो कितनी ही जाड़ फुंग कर ले, कितना ही काला जादू कर ले, अंद विश्वास कर ले, जनता का विश्वास अब उन पर दोबारा कभी नहीं बन पाएगा, और मैं ये भी कहूंगा, किस काले जादू के फैर में, आज़ादी के अमरित महोचों का अपमान न करें, तिरंगे का अपमान न करें,